गन्ना भुगतान को लेकर शामली गन्ना समिति पर लंबे समय से आंदोलन चल रहा है, जिसकी अगुवाई खापों के चौधरी कर रहे हैं। गन्ना भुगतान में विलंब के कारण किसानों के सामने अनेकों आर्थिक समस्याएं हैं और ऐसे में किसान कर्ज के बोझ तले दब रहे हैं। किसानों की आवाज को और बुलंद करने के लिए राष्ट्रीय लोकदल के राष्ट्रीय अध्यक्ष jayant chaudhary शामली आ रहे हैं। 9 नवंबर को मील रोड पर पंचायत होगी, जिसमें jayant chaudhary शिरकत करेंगे। शामली से jayant chaudhary किसानों की समस्याओं को उठाएंगे और उन्हें पूरा एहसास कराएंगे कि किसानों की इस लड़ाई में वह और उनकी पार्टी पूरी तरह से साथ हैं और कंधे से कंधा मिलाकर चलेंगे। राष्ट्रीय लोकदल के विधायकों, पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने जयंत के इस दौरे को लेकर तैयारी शुरू कर दी है। माना जा रहा है कि जयंत के आने पर किसान पंचायत में भारी भीड़ उमड़ेगी। साथ ही किसान आंदोलन के मंच से jayant chaudhary कैराना लोकसभा की नब्ज को भी टटोलेंगे और 2024 के लिए संदेश भी देंगे। इसलिए jayant chaudhary का यह दौरा बेहद अहम माना जा रहा है। वह आगामी सत्र के लिए किसानों को गन्ने का लाभकारी मूल्य देने की मांग को भी पुरजोर ढंग से उठाएंगे। बता दें कि शामली चीनी मिल पर पिछले पेराई सत्र का 205 करोड़ रुपए अब भी बकाया है। वहीं शामली चीनी मिल परिसर में भी एक अलग धरना किसानों का चल रहा है। अगर उक्त किसान पंचायत में शामिल नहीं हुए तो jayant chaudhary उनके धरने में भी जा सकते हैं। रालोद मुखिया 2019 में भी शामली चीनी मिल में आए थे, तब भी गन्ना भुगतान को लेकर बड़ा आंदोलन चल रहा था। jayant chaudhary ने तब कहा था कि जिस दिन देश में किसान मजदूर वोट बैंक बन जाएगा, तभी सरकार उनके चारों तरफ घूमेगी, मगर हमारा वोट जाति और धर्म में बटा हुआ है। यही हमारी राजनीतिक कमजोरी है। किसान को एकजुट होना होगा, तभी उनकी समस्याओं का समाधान हो सकेगा। 9 नवंबर की किसान पंचायत के लिए रालोद के नेता कार्यकर्ता किसानों से विभिन्न माध्यमों से अधिक से अधिक संख्या में पहुंचने का आह्वान कर रहे हैं। पंचायत में मुजफ्फरनगर जिले के भी रालोद नेता शिरकत करेंगे।